चौरानबे नंबर, शून्य तीन पाँच वाले बहुपदों की संख्या होगी। तीन और पाँच वाले बहुपदों की संख्या होगी, कितनी होगी? अनगिनत। इतना सारा होगा कि हम लोग उसको बता ही नहीं सकते हैं, निकाल ही नहीं सकते हैं। चौरानबे का ऑप्शन नंबर डी, देखो यहाँ ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है, ये गलत है, एक ही होगा ऐसा नहीं है। देखो हम लोग निकाल लेते हैं, ठीक है। तीन और पाँच दो ठो शून्य, इन्हीं दोनों शून्यकों को लेकर के कैसे निकालते हैं, एक्स स्क्वायर लिखते हैं, घटा लिखते हैं, दोनों शून्यकों को जोड़ते हैं, तीन और पाँच को जोड़ेंगे आठ हो जाएगा, फिर जोड़ लिखेंगे, दोनों को गुना करेंगे, पाँच तिया पंद्रह हो गया, ठीक है, एक ठो बहुपद हो गया, ठीक है। हम इसी को दूसरा बहुपद निकाल सकते हैं, दो से गुना कर देंगे, दो एक्स स्क्वायर घटा आठ दूनी सोलह एक्स जोड़ पंद्रह दूनी तीस, दो ठो बहुपद हो गया। इस बहुपद का भी शून्यक निकालेंगे तो वही तीन और पाँच ही आएगा, ठीक है। अगर तीसरा बहुपद निकालेंगे एक्स स्क्वायर घटा तो तीन से गुना कर देंगे, आठ तिया चौबीस एक्स, फिर पंद्रह को तीन से गुना कर दो, पंद्रह तिया पैंतालीस, और निकालना है चार एक्स स्क्वायर, चार से गुना कर दो तो आठ चौका बत्तीस एक्स हो जाएगा, फिर पंद्रह चौका साठ हो जाएगा, और बनाना है इसको पाँच से गुना कर दो, पाँच एक्स स्क्वायर, फिर आठ पाँच है चालीस हो जाएगा, पंद्रह पाँच है पचहत्तर हो गया, और निकालना है छः से गुना कर दो, छः एक्स स्क्वायर घटा आठ आठ छः अड़तालीस एक्स, पंद्रह छः के नब्बे हो गया। इसी तरह से हम लोग अनगिनत इतना सारा निकालें, निकाल सकते हैं, नहीं सब निकाल ही नहीं सकते हैं, ठीक है। तो अनगिनत बहुपद होगा शून्य तीन और पाँच वाले, ठीक है। यहाँ ऑप्शन नंबर ए दिया है, ये गलत है, चौरानबे का ऑप्शन नंबर डी होगा अनगिनत, ठीक है।